नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज की बड़ी खबरें मुख्य समाचार लेकर आए हैं, जहां पर जानेंगे congress पार्टी करने वाली है 2024 के लिए यहां पे शंखनाद। जी हां दोस्तों, बड़ी रैली होने वाली है, 10 लाख लोगों की भीड़ जुटेगी। राहुल_गाँधी, सोनिया गांधी सभी दिग्गज नेता जल्द ही यहां पे दोस्तों पहुंचने वाले हैं बड़ी रैली में, जहां पर दोस्तों इस रैली की खबर सामने आने के बाद बीजेपी की नींद सी उड़ गई है। तो दूसरी तरफ राज्यसभा में जोरदार हंगामा देखने को मिला है। एक तरफ जहां तमाम विपक्षी सांसदों पर कार्रवाई हो रही है, तो दिग्विजय सिंह राज्यसभा में भिड़ गए हैं उपराष्ट्रपति से, विपक्ष का जोरदार हंगामा। दूसरी तरफ अखिलेश यादव ने भी किया है बैलेट का फिर समर्थन। लगातार अखिलेश यादव के बयान आ रहे हैं दोस्तों ईवीएम और बैलेट पेपर पर। इस प्रकार की बड़ी खबरों को जानेंगे। वहीं अगर आप भी मानते हैं कि चुनाव सिर्फ और सिर्फ बैलेट पेपर के माध्यम से होने चाहिए, आप भी समर्थन करते हैं अगर बैलेट पेपर का, तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा बी सपोर्ट इंडिया। बड़ी खबर दोस्तों जान लेते हैं, जहां पर congress पार्टी को फिर से मजबूती देने के लिए राहुल_गाँधी और सोनिया गांधी ने तैयारी पूरी कर ली है। राहुल_गाँधी और सोनिया गांधी दिसंबर के आखिरी सप्ताह में लोकसभा अभियान की शुरुआत करने वाले हैं। congress 28 दिसंबर को नागपुर में एक मेगा रैली की योजना बना रही है, जिसमें 10 लाख लोगों की भीड़ जुटाने का लक्ष्य रखा गया है। और यहाँ पे दोस्तों इन तैयारियों का जायजा लेने के लिए नागपुर पहुंच चुके हैं मल्लिकार्जुन खड़गे। नागपुर आरएसएस कार्यालय स्थित है और इसी पूरे इलाके में congress पार्टी अपनी पैठ जमाने के लिए भरपूर प्रयास कर रही है। congress विदर्भ की उपजाऊ भूमि से अधिकतम लाभ उठाने की कोशिश कर रही है, जो congress के लिए लोकसभा में अधिकतम सीटें ला सकती है। congress पार्टी इस बार अपना स्थापना दिवस 28 दिसंबर को नागपुर में ही मनाएगी। पार्टी की तरफ से 10 लाख लोगों की बड़ी जनसभा होने वाली है। इस जनसभा में तमाम कांग्रेसी दिग्गज नेता पहुंचेंगे। राहुल_गाँधी, सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे आदि नेता यहाँ पे इस मेगा रैली को संबोधित करेंगे। congress पार्टी को मजबूत करने के लिए लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। वहीं दोस्तों congress संगठन महासचिव केसी वेणुगोपाल नागपुर के दौरे पर भी पहुंच चुके हैं। ये अपडेट निकल के आई है। अगर आप भी मानते हैं कि 24 के आम चुनाव में congress पार्टी एनडीए और बीजेपी को कड़ी टक्कर देगी, तो लाइक कीजिएगा दोस्तों वीडियो को। और एक खबर जानते हैं, बड़ी खबर आ रही है महाराष्ट्र से। सुप्रीम कोर्ट का डंडा चला है, अब महाराष्ट्र विधानसभा अध्यक्ष को दे दी है आखिरी मोहलत। अयोग्यता याचिकाओं पर इस तारीख तक फैसला लें, नहीं तो कार्रवाई के लिए तैयार रहें। सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र विधानसभा के अध्यक्ष राहुल नार्वेकर को मोहलत दे दी है।
शिवसेना प्रतिद्वंदी गुटों की ओर से दाखिल याचिकाओं पर फैसला लेने के लिए उन्हें 10 और दिन का समय दिया गया है। इन याचिकाओं में शिवसेना के दोनों गुटों ने एक दूसरे के विधायकों को अयोग्य ठहराने का अनुरोध किया है। सुप्रीम कोर्ट ने पहले विधानसभा अध्यक्ष से अयोग्यता याचिकाओं पर 31 दिसंबर तक फैसला करने को कहा था। वहीं अब सुप्रीम कोर्ट ने इस अवधि को मात्र 10 दिनों के लिए बढ़ा दिया है, यानी 10 जनवरी 2024 तक के लिए ये अवधि बढ़ाई गई है। सीजीआई की अध्यक्षता वाली पीठ ने कहा कि अध्यक्ष ने संकेत दिया कि कार्रवाई 20 दिसंबर को बंद कर दी जाएगी। अध्यक्ष ने समय बढ़ाने का अनुरोध किया था और हम यहाँ पे समय सीमा बढ़ा रहे हैं 10 जनवरी 2024 तक के लिए। यहाँ पे दोस्तों सीजीआई ने समय सीमा बढ़ाई है, देख सकते हैं। उसके बाद भी अगर निर्णय नहीं होता है तो सीजीआई अपने स्तर से एक्शन लेंगे, उन्होंने बड़ी बात कही है। इसी के साथ एक और खबर आ रही है, ईवीएम मामले पे पूर्व सीएम अखिलेश यादव लगातार सक्रिय हैं और बीजेपी और चुनाव आयोग पर निशाना साध रहे हैं। कोई भी मौका छोड़ना नहीं चाहते हैं। लगातार मांग बढ़ती जा रही है बैलेट पेपर की। अखिलेश यादव का बयान आया है दोस्तों, उन्होंने एक बार फिर से ईवीएम मामले पे अपनी राय रखी है। अगर आप अमेरिका से नकल कर रहे हो और डेवलप्ड कंट्री बनना चाहते हो तो जो डेवलप्ड कंट्री में व्यवस्था है वोट डालने की, उसको क्यों नहीं अपना रहे हैं? अमेरिका और जापान ईवीएम से वोटिंग करवाते हैं। जर्मनी के सुप्रीम कोर्ट ने तो ईवीएम से वोटिंग को असंवैधानिक तक बता दिया है। इससे स्पष्ट है दोस्तों, 2024 चुनाव में भाजपा अपने 2014-19 के रिकॉर्ड भी तोड़ देगी, क्योंकि उसके साथ ईवीएम जो है, ईवीएम अपने, प्रशासन अपना रिकॉर्ड तोड़ेगी, चुनाव अधिकारी अपने, बूथ पर कार्यकर्ता अपने, और एक बड़ी जनता अपने रिकॉर्ड तोड़ने के लिए तैयार है। सब कुछ अपना है। जितनी सीटें मोदी जी मुंह से कह दें उतनी सीटें कंफर्म है, क्योंकि यहाँ पे ईवीएम जो है, ईवीएम का साथ है, ऊपर से चुनाव आयोग भी अब अपना है। और यहाँ पे जब हर चीज अपनी है तो दोस्तों सीटें जितनी हम बताएंगे उतनी ही आएंगी, यानी कि मोदी जी जितना मुंह से सीटें कह दें उतनी ही सीटें कंफर्म है। और आए दिन ये देखा भी गया है, गृह मंत्री अमित शाह बयान देते हैं, उतनी ही सीटें लगभग इन्हें उस राज्य में या उस चुनाव में प्राप्त होती हैं। गौरतलब है, इससे पहले समाजवादी पार्टी के लखनऊ स्थित कार्यालय में ईवीएम हटाओ बैलेट लाओ जैसे बैनर पोस्टर भी लगाए गए थे। फिर लखनऊ में भी इस प्रकार के बैनर पोस्टर देखने को मिले। देख सकते हैं ये अपडेट निकल के आई है दोस्तों। आप लोग भी अपनी राय जरूर बताइएगा। तो दूसरी तरफ संसद में जबरदस्त हंगामा देखने को मिला है। कांग्रेसी सांसदों ने यहाँ पे दोस्तों मोदी सरकार को घेरने का कोई मौका नहीं छोड़ा है।
इंडियन यूथ congress ने यहाँ पे ट्वीट करते हुए लिखा है, दिग्विजय सिंह यहाँ पे ज़बरदस्त तरीके से संसद में दोस्तों आज तेवर दिखाए उन्होंने। उन्होंने कहा कि एक वक्त था संसद में चर्चाएँ होती थीं, स्पीकर एवं उपराष्ट्रपति निष्पक्ष भूमिका अदा करके लोकतंत्र में संवाद को कायम रखते थे, लेकिन अब वो बीते वक्त की बातें हो चुकी हैं। राज्यसभा में दिग्विजय सिंह गरजे हैं दोस्तों। यहाँ पे सवाल पूछने वाले सांसदों को निलंबित कर दिया जाता है, उन्हें चुप करा के बैठाल देते हैं स्पीकर या उपराष्ट्रपति ही। देख सकते हैं दोस्तों, इस पूरे मामले पे कांग्रेस पार्टी हमलावर है। आए दिन देखा गया है, ना प्रदर्शन करने दिया जाता है, ना यहाँ पे दोस्तों बैनर पोस्टर तख्तियां ले जाई जाने दी जाती हैं और ना ही दोस्तों अपनी बात रखने का भरपूर मौका दिया जाता है। विपक्षी सांसदों को स्पीकर या उपराष्ट्रपति उन्हें बैठाल देते हैं, उनकी बात बीच में ही काट दी जाती है या तो संसद के रिकॉर्ड से ही हटा दी जाती है। ये किस प्रकार के निष्पक्ष काम हो रहा है? दिग्विजय सिंह जोरदार तरीके से राज्यसभा में गरजे हैं दोस्तों। दूसरी तरफ कांग्रेस नेता जयराम रमेश का बयान निकल के आया है, संसद कांड पर जवाब दे गृह मंत्री वरना नहीं चलने देंगे सदन। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और राज्यसभा सांसद जयराम रमेश ने केंद्र सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि जब तक गृह मंत्री संसद की सुरक्षा में उल्लंघन पर बयान नहीं देते तब तक सदन नहीं चलेगा। उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि संसद चले और हम इसमें भाग लेना चाहते हैं, लेकिन गृह मंत्री सुरक्षा उल्लंघन पर बयान देने से बच रहे हैं, सदन में आ ही नहीं रहे हैं। यह इतना गंभीर मामला है कि संबंधित मंत्री को इस पर स्पष्टीकरण देने की जरूरत है, तभी यहाँ पे हर बात स्पष्ट हो पाएगी। जयराम रमेश ने कहा कि दुर्भाग्य से यहाँ पे अब मीडिया भी चुप है, लेकिन सदन के अंदर सवालों का जवाब देने से सरकार इनकार कर रही है, जरूर कुछ छुपा रही है। जयराम रमेश ने सवाल उठाया कि बीजेपी सांसद प्रताप सिन्हा की यहाँ पे क्या भूमिका है। प्रताप सिन्हा ने यहाँ पे जिन्हें पास जारी करवाए उनसे उनका क्या संबंध है। जयराम रमेश ने कहा कि फिर से विपक्षी गठबंधन की सभी पार्टियाँ बैठक करेंगी और इस घटना पर सवाल पूछना जारी रखने का फैसला भी करेंगी। ये अपडेट निकल के आई है दोस्तों। दूसरी तरफ कैश फॉर क्वेरी मामले में लोकसभा से निष्कासन के खिलाफ महुआ मोइत्रा ने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया है दोस्तों, जिस पर सुप्रीम कोर्ट में बीते दिन सुनवाई हुई। सुप्रीम कोर्ट में टीएमसी सांसद महुआ मोइत्रा की याचिका पर सुनवाई की और यहां पे केंद्र सरकार और लोकसभा सचिवालय को नोटिस जारी किया है और आगे की तारीख दी गई है 3 जनवरी 2024। स्पष्ट है अगली सुनवाई इसी तारीख को होगी। महुआ मोइत्रा पहले ही कह चुकी हैं कि एक तरफा फैसला दिया गया है, उनका पक्ष सुना ही नहीं गया है और उन पर बेबुनियाद आरोप लगाए गए हैं। कैश फॉर क्वेरी मामले में महुआ मोइत्रा सुप्रीम कोर्ट का रुख कर चुके हैं दोस्तों। ये अपडेट निकल के आई।
राजस्थान चुनाव परिणाम के बाद मुसीबत में जेजेपी, हरियाणा की सत्ता से कभी भी कर सकती है बीजेपी बाहर। हरियाणा में बीजेपी का साथ सत्ता में भागीदारी कर रही जेजेपी की यहाँ पे स्थिति दिन पर दिन दोस्तों बिगड़ती जा रही है। राजस्थान के चुनाव परिणाम के बाद जेजेपी मुसीबत में घिरती दिख रही है। राजस्थान की सत्ता का ताला जेजेपी की चाबी से ही खुलने के दावे के साथ ही वहां के चुनावी मैदान में उतरी दुष्यंत चौटाला की पार्टी के अपने सभी उम्मीदवारों की जमानत गंवाने के बाद हरियाणा में मिली सत्ता में भागीदारी भी बीजेपी हाईकमान के रहमो करम पर है। अब दोस्तों राजस्थान में जेजेपी को यहाँ पे दोस्तों महज दशमलव चौदह फीसदी वोट ही मिले हैं। माना जा रहा है कि हरियाणा की सत्ता से भी उसकी कभी भी विदाई का ऐलान हो सकता है। जेजेपी ने बीजेपी से भागीदारी मांगी थी राजस्थान में, लेकिन बीजेपी ने मना कर दिया था। तब जेजेपी ने अलग चुनाव लड़ा और उसकी स्थिति को देखते हुए हरियाणा में आकलन किया जा सकता है। ये अपडेट निकल के आई है दोस्तों। आज की बड़ी खबरें थी, मुख्य समाचार जो आप तक पहुंचाए हैं। वीडियो पसंद आया हो आपको तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे कि बड़ी खबरें आप तक पहले पहुंचे। आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।